नमस्कार, मैं इंजीनियर आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel basic knowledge entertainment में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं pqc यानी Pavement Quality Concrete। आज हम pqc को जीरो से और लास्ट तक आपको पूरा डिटेल और कंप्लीट बताएंगे। कृपया हमारे साथ बने रहिए। चलिए आपको बेसिक से हम चालू करते हैं। देखो दोस्तों, pqc क्या होता है। देखिए pqc क्या होता है। pqc का फुल फॉर्म क्या होता है, Pavement Quality Concrete। ठीक है, सबसे पहले इसका फुल फॉर्म होता है Pavement Quality Concrete। अब दूसरा स्टेप होता है हमारा एरिया प्रिपरेशन। एरिया प्रिपरेशन में स्टेप वन जो हमारा होता है उसका मतलब होता है कि all unwanted, all unwanted loose particle remove to grader machine. ठीक है, ग्रेडर मशीन का हमें इसमें इस्तेमाल किया जाता है और ऑल अनवांटेड जो हमारा मटेरियल होता है उसको रिमूव किया जाता है। जैसा कि हम ये देखिए, ये हमने ग्रेडर से जो हमारा DLC सरफेस है उस पे जितना अनवांटेड मटेरियल है यानी मिट्टी और बाकी कंक्रीट या फिर धूल मिट्टी जो भी होता है उसको हम रिमूव करते हैं ग्रेडर से। ये हमने ग्रेडर से इसको रिमूव होने के बाद में दूसरा हमारा स्टेप होता है वो होता है हमारा कंप्रेसर। दूसरा हमारा स्टेप आता है एयर कंप्रेसर क्लीनर और फिर उसके बाद में हम करते हैं ब्रूम क्लीनर। ठीक है, air compressor cleaner, broom cleaner. उसके बाद में हम देखिए, हम आपको दिखाते हैं एयर कंप्रेसर से हम कैसे क्लीनिंग करते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए, आपको बेसिक के साथ साथ आपको practical knowledge भी देंगे ताकि आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूल पाओ। जैसा कि गाइज आप देख पा रहे हो, ये हमारा कंप्रेसर मशीन है। ठीक है, और ये हमारा अपना कंप्रेसर मशीन चल रहा है और ये बाई एयर के ज़रिए जितने अनवांटेड मटेरियल हैं और जितने धूल मिट्टी के कण हैं वो सारे यहाँ से रिमूव कर रहे हैं ताकि जो हमारा सेपरेशन मेंबर हम जो लेइंग करेंगे उसके बीच में और DLC के बीच में कोई हमारा मतलब गैपिंग पॉइंट ना रहे। देखिए ये सारा जितना क्लीनिंग है पूरा यहाँ से हम बारीकी से इसको हंड्रेड परसेंट रिलीज़ कर रहे हैं पूरा टोटल। उसके बाद में जब हमारे ये हो जाएगा उसके बाद में फिर हम इसका क्या करेंगे, ब्रूम, ब्रूम।
गाइस हमारा ये ब्रूमिंग होने के बाद में हम इस पे मार्किंग कर देंगे दोनों side पे। मार्किंग भी हम आपको दिखाएंगे कि 20-20 10-10 मीटर पे हम अपना मार्किंग पॉइंट जिसे हमें गाइडिंग वायर लेइंग करना पड़ेगा। और उसके बाद में हमारा नेक्स्ट स्टेप जो आता है वो होता है सेपरेशन मेंबर्स लेइंग करना, ठीक है। जो गाइज एक बात ध्यान रखना, जो मिनिमम लेपिंग हम इसमें करते हैं सेपरेशन मेंबर में वो है 500 से 1 मीटर पे, मतलब 1 मीटर लेपिंग हमने करना चाहिए। चलिए हम आपको दिखाते हैं कि सेपरेशन मेंबर हम कैसे लेइंग करते हैं। गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हो ये सेपरेशन मेंबर है, ये सेपरेशन मेंबर है, इसको हम ले लेइंग कर रहे हैं पूरे। और ये इसको ऐसा लेइंग करते हैं कि जो इसका अपना लेपिंग होता है, जैसे देखिए ये लेपिंग लेपिंग हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ से लेके और यहाँ तक जो लेपिंग है इसका, ठीक है, 500 टू 500 टू 1 मीटर होना चाहिए। और देखिए हम इसको ये लेपिंग कर दिया है। अब उसके बाद में हम आपको दिखाएंगे कि इसमें हम कैसे अपना pqc है चालू करते हैं। देखिए ये हाईवे में हमारा जो कंक्रीट है डिज़ाइन मिक्स है, एज पर स्टैंडर्ड जो डिज़ाइन मिक्स आया है वो हमने इसको यहाँ पुट कर दिया है। पुट करने के बाद में जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये Paver मशीन हमारा चल रहा है। और गाइज इसमें देखिए ये हमारा जो हम दिखा रहे थे ये हमारा सेंसर Paver से हम इसका pqc कर रहे हैं। और ये जो हमारा है गाइड वायर होता है, गाइड वायर इसको बोलते हैं। और इसमें टॉलरेंस के बारे में भी हम आपको बताएंगे कि आपको मतलब कितना टॉलरेंस, मतलब प्लस माइनस टू एम एम हम इसमें लेके चलते हैं, प्लस माइनस टू एम एम इसमें लेके चलते हैं। देखिए हमारा जो सेंसर Paver है वो राइट गन कंपनी का है और ये हमने ये स्टिंग वायर बहुत side में लेइंग कर दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं सारा। और गाइज ये हम आपको जो दिखा रहे हैं ना, ये ये बहुत वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है, इसमें डावल्स बार इसको बोला जाता है। देखिए ये डावल्स बार हम इसमें कैसे स्टेकिंग कर रहे हैं। और इसका जो डाया होता है वो थर्टी फाइव एम एम होता है, थर्टी टू एम एम होता है, सॉरी थर्टी टू एम एम इसका डाया होता है। और इसको हम माइल्ड स्टील बोलते हैं, माइल्ड स्टील। गाइज ये हम जो ये जो हॉरिजॉन्टल हमारा जो पार्ट होता है PQC का, एवरी 4.5 मीटर पे हम इसको वो करते हैं, स्टेपिंग करते हैं। साढ़े चार मीटर पे हमको ये देना पड़ता है। सॉरी गाइस, ये हमें इसको लेइंग करना पड़ता है गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हो। और ये सेंसर Paver है, इसमें हमने ऊपर से और गाइस जो हमारा ये लॉन्गिट्यूडनल जो जॉइंट आता है PQC के अंदर, उसमें गाइस हम टाई बार प्रोवाइड करते हैं। देखिए ये टाई बार है, ये आपको दिख रहा है, ये टाई बार है। ट्वेल्व एम एम डाया होता है इसका टाई बार का। और इसको हम मतलब एवरी हर मिनट में इसको हम स्टेकिंग करते हैं इसमें। और ये हमारा वर्टिकल जॉइंट में आता है। अब आपको वर्टिकल जॉइंट भी हम दिखा देते हैं कि वर्टिकल जॉइंट में देखिए गाइस, ये आपको दिख रहा होगा जो हमने डबल्स बार स्टेकिंग किए थे वो अपने इससे कंप्रेसर मशीन से, ठीक है, ये वाइब्रेटर मेथड इसको बोलते हैं। हमने डबल्स बार इसमें फिट कर दिए यहाँ पे। ये, ये डबल्स बार फिट करने के बाद उसके बाद में हमारा इसमें जो वाइब्रेटिंग सिस्टम होता है उसके थ्रू उसको कंप्रेस किया जाता है और एवरी साढ़े चार मीटर पर इसको हमें लेइंग करते हैं और वो दिखाते हैं हम आपको। गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं जो हमने डॉल्स बार फिट किए थे, देखो ये हमारा पैनल कटिंग हो गया, ये, ये पैनल कटिंग हो गया हमारा, ठीक है, ये पैनल कटिंग हो गया और ये पैनल कटिंग हो गया। तो यहीं पे हमें जो PQC होता है हमारा, जैसे PQC का जो थिकनेस होता है हमारा कितना होता है, थ्री हंड्रेड एम एम है। तो हमको जो डॉल्स बार प्रोवाइड करने हैं वो मतलब मिड डेप्थ में करने हैं, मिड डेप्थ में करने हैं, मिड डेप्थ में करने हैं, यानी डेढ़ सौ एम एम पे हमें डॉल्स बार प्रोवाइड करने हैं। जैसा कि ये जो हमने कटिंग कर रखी है, जैसा कि आप देख पा रहे हो, ये साढ़े चार मीटर होता है। और जो हम टाई बार प्रोवाइड करते हैं, ये जो हमारा वर्टिकल कटिंग होता है बीच में जो हाफ पोर्शन का कटिंग होता है, ये जो हाफ पोर्शन का यहाँ से लेके यहाँ तक जो हाफ पोर्शन का कटिंग होता है, यहाँ पे हमें टाई बार प्रोवाइड करने पड़ते हैं। जैसा कि हम आपको दिखा रहे हैं कि टाई बार जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं, आप हमारे साथ बने रहिए। आपको पे गाइस जैसा कि देखिए ये टाई बार प्रोवाइड कर रहे हैं, जो हमने आपको दिखाया था ये टाई बार है। और ये हमारा सिक्स हंड्रेड एम एम इसका लेंथ होता है 600 एम एम का और 12 एम एम का डाया है। हमेशा ये लॉन्गिट्यूडनल जो जॉइंट होता है वहीं पे हम इसको प्रोवाइड करते हैं, और जो हॉरिजॉन्टल जॉइंट होती है वहाँ पे हॉरिजॉन्टल जॉइंट पे हमेशा डावल्स बार प्रोवाइड किए जाते हैं। ठीक है, डावल्स बार प्रोवाइड किए जाते हैं हॉरिजॉन्टल जॉइंट पे, और लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट पे लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट पे लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट पे हमें ये टाई बार प्रोवाइड करने पड़ते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये टाई बार, ठीक है, टाई बार प्रोवाइड करने पड़ते हैं। और ये देखिए हमने अंदर से आपको पूरा बारीकी से दिखा रहे हैं। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, और आगे ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो से मतलब जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल से बने रहिए। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और अच्छे से हम आपको गाइज इसमें हमें एक चीज़ ध्यान रखना पड़ता है। देखो हमें टेम्परेचर भी इसमें मेंटेन करना पड़ता है कि टेम्परेचर हमारा कितना है। जब हम PQC कर रहे हैं तो टेम्परेचर हमारा कितना है। चलिए हम टेम्परेचर आपको चेक करा दे रहे हैं। ये टेम्परेचर मीटर है और जैसा कि हमने आपको दिखाया, इसको देखिए ये हमारा कितना आ रहा है टेम्परेचर। हमें जनरली गाइस जो टेम्परेचर रिक्वायरमेंट होता है वो तो पच्चीस से पच्चीस से तीस डिग्री तक होना चाहिए। तीस डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और पाँच डिग्री से हमारा कम नहीं होना चाहिए, पाँच डिग्री सेल्सियस से कम नहीं होना चाहिए। जैसा कि आप देख पा रहे हो, देखिए थर्टी नाइन या ट्वेंटी नाइन हमारा टेम्परेचर है एट परसेंट का। अब हमें इसमें नेक्स्ट चीज़ हमें जो चेक करना वो है सलम। सलम हमारा कितना होना चाहिए, वर्केबिलिटी कितना होना चाहिए कि सलम हम चेक करते हैं वर्केबिलिटी के लिए। देखिए हमने ये क्यूब ले लिया है और क्यूब को एकदम बारीकी से आपको बता रहे हैं। ये हमेशा चार लेयर में इसको भरेंगे, फोर्थ लेयर में, और फोर्थ लेयर में भरेंगे। देखिए ये अच्छे से इसको पहले मिक्स कर रहा है। मिक्स करने के बाद इसको ये अपना ट्रीटमेंट चालू करेगा। और पर लेयर पर लेयर जो हमें इसका टैम्पिंग करना है, टैम्पिंग करना है टाई रोड के द्वारा टैम्पिंग करना वो है twenty five numbers, twenty five number से इसका टैम्पिंग करना है।
तो ऐसे ही देखिए बारीकी से हम आपको वीडियो में बता रहे हैं कि आपको क्या-क्या काम चेक करना चाहिए। देखो डबल्स बार हो गए, टाई बार हो गए, अब आगे आपको टेक्सचरिंग के बारे में भी इसको बताएंगे कि टेक्सचरिंग कितना होना चाहिए, सलम कितना होना चाहिए और क्यूब कितना भरना चाहिए। ये बस थोड़ा वीडियो लंबा बन रहा, लेकिन दोस्तों अगर आपने ये वीडियो देख लिया तो ज़िंदगी में कभी नहीं भूल पाओगे आप pqc के बारे में। और अच्छे से डिटेल हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, आप हमारे साथ बने रहिए। हम ऐसी ही नॉलेजेबल भरी वीडियो आपके साथ में शेयर करेंगे ताकि आपका भी नॉलेज बढ़े और हमारा भी नॉलेज बढ़े। देखिए ये हमने फोर्थ लेयर में इसको भर दिया है, आप देख पा रहे हैं। और पर लेयर में इसको ये टैम्पिंग कर रहा है टाई रोड के द्वारा, और ये पच्चीस, पच्चीस बार इसको टैम्पिंग किया जाता है हमेशा। ये कभी भी हम इसको चेक करते हैं। देखिए अब हम इसको आप दिखाएंगे कि कितना हमारा इसमें सलम रिक्वायर्ड होता है। जनरली जो सलम रिक्वायर्ड होता है इसमें thirty plus thirty plus minus fifteen होता है। कितना? थर्टी प्लस माइनस फिफ्टीन सलम होता है। इंटरव्यू क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें हम आपको एक्यूरेट नॉलेज शेयर कर रहे हैं, एक्यूरेट नॉलेज शेयर कर रहे हैं, इसलिए देखिए ये हमने इसको नापा है। ये आपको दिख रहा होगा कि ये फोर्टी एम एम इसका सलम आया है। कितना? Forty M M, forty M M ये सलम आया है। ये धीरे धीरे हम आपको दिखा देते हैं। टेन ट्वेंटी ये इसका सलम आया है। गाइस सलम चेक करने के बाद में देखो इसमें हमें मिनिमम जो बीम और क्यूब भरना पड़ता है उसका जो हमें रेशो होता है। देखिए बीम में वाइब्रेटर लगना ज़रूरी है, और ये इसमें जो क्यूब और बीम भरते हैं वो इसलिए भरते हैं कि एक तो हम गाइस ये जो क्यूब और बीम हम करते हैं, देखो इसमें तीन चीज़ हमें याद रखनी है। नंबर एक डेट, ठीक है, इस पर क्या डालनी है हमने, डेट, डेट ऑफ कास्टिंग। इससे हमें ये पता चल जाता है कि हमारा कास्टिंग किस डेट को हुआ। फिर grade of concrete, grade of concrete कौन सी ग्रेड का कंक्रीट हम जैसे यूज कर रहे हैं, ठीक है। फिर जो नंबर तीसरा है वेरी इंपॉर्टेंट, फिर है रोड का चेनेज, कहाँ पे हमारा काम चल रहा है, रोड लोकेशन, ठीक है, रोड लोकेशन। और गाइस एक जो इसका रेशो होता है वो क्या होता है, देखो क्यूब एंड बीम कितने, क्यूब एंड बीम कितने, 150 एम क्यूब पे मिनिमम क्यूबिक मीटर, ठीक है, कितना मिनिमम ट्यूब टू क्यूब और टू बीम भरने चाहिए, ठीक है। अगर मिनिमम पर डे हमारा, जैसे लॉन्ग टाइम हमारा कंक्रीट चल रहा, लॉन्ग टाइम PQC चल रहा है, तो पर डे का जो एवरेज होता है वो six cube and six beam का होता है, सिक्स बीम का होता है, सिक्स बीम का होता है। चलिए अब हम आगे आपको बताते हैं इसकी थिकनेस। गाइस जो इसकी थिकनेस होनी चाहिए वो थिकनेस हमारी, जैसे ये टॉप से हमने इसको ले लिया, ये टॉप से इसकी थिकनेस होनी चाहिए थ्री हंड्रेड एम एम, ठीक है, थ्री हंड्रेड एम एम हमारी थिकनेस होनी चाहिए। अब इसको चेक कैसे करेंगे, चलिए चेक करके भी हम आपको गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हो, हमने यहाँ से ये हमारा बॉटम स्पेस है, सेपरेशन मेंबर हमारा को दिखाई दे रहा है, ये देखिए, और ये हमारा थ्री हंड्रेड एम एम है। इसको हमने थिकनेस भी चेक कर लिया। अब गाइस हमें जो अब गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, इसका क्योरिंग कैसे करें, ठीक है, और हमें कैसे करना चाहिए, कितने दिन करना चाहिए और क्या हमें यूज करना चाहिए। तो चलिए वो स्टेप भी हम आपको बता देते हैं, बिल्कुल आप हमारे साथ बने। गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हो, आफ्टर कास्टिंग हमें क्या करना चाहिए, हमें ये हेसन क्लॉथ हैं ये लेइंग करने चाहिए, और ये काफ़ी डिस्टेंस है हमारा हेसन क्लॉथ का वन मीटर है, तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, वेरी क्लोजली हमें लेइंग करने चाहिए, बिल्कुल एकदम क्लोजली, ये क्लोजली होना चाहिए। और ये हमें ट्वेंटी एट डेज तक इसका हमें क्यूरिंग करना चाहिए। और दिन में अगर हमारा विंटर का मौसम है तो दो बार चलेगा, ठीक है। अगर हमारा समर का मौसम है तो एनी टाइम पे इस पे क्यूरिंग चाहिए, ताकि इसमें क्रैक जनरेट ना हो और जो हमारा स्ट्रेंथ है वो काफ़ी मतलब एज पर रिक्वायरमेंट हमें अचीवमेंट हो। गाइज अभी चलिए हम आपको बताते हैं कि PQC के बारे में इंटरव्यू में क्या-क्या क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं, और वही उसी के लिए हम आपको ये जानकारी दे रहे हैं ताकि आगे चल के आप किसी भी इंटरव्यू में PQC के बारे में असफल ना हो। तो चलिए बने रहिए, हम आपको बताते हैं PQC में क्या। गाइज पहला क्वेश्चन हो गया, what is a full form of PQC, ठीक है, Pavement Quality Concrete. गाइज दूसरा क्वेश्चन एरिया प्रिपरेशन करना। एरिया प्रिपरेशन में अनवांटेड लूज पार्टिकल हटाना और अपना एयर कंप्रेसर से सफाई करना या ब्रूविंग करना। गाइस तीसरा को, तीसरा होता है हमारा स्टेप, इसमें मार्किंग होता है, मार्किंग करते हैं बोथ side, ठीक है। चौथा हमारा होता है सेपरेशन मेंबर को लेइंग करते हैं। सेपरेशन मेंबर का ले-, लेपिंग हमें 500 से 1 मीटर तक होना चाहिए। गाइस जो हमारा पांचवा चीज़ होता है वो होता है हमारा guide wire, guide wire leaves, ठीक है, G U I D, guide wire leaves. जो इसमें टॉलरेंस होता है प्लस माइनस टू एम एम होता है, ठीक है। गाइस तीसरा क्वेश्चन है हमारा सलम कितना होना चाहिए। सलम PQC में कितना होना चाहिए? PQC में हमारा सलम होना चाहिए थर्टी प्लस माइनस फिफ्टीन होना चाहिए, हमने आपको वीडियो में भी बताया है। गाइस हमारा चौथा क्वेश्चन, गाइस हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्यूबर बीम कितना भरना चाहिए। डेढ़ सौ क्यूबिक मीटर पे हमें इतना मतलब minimum two, two beam two cube भरना चाहिए। Level tolerance plus minus five M M होता है हमारा ये बीम में। गाइज हमारा सबसे इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है वो है द टेक्सचरिंग। टेक्सचरिंग हमारा कितना होना चाहिए? डेप्थ हमारा थ्री एम एम, विड्थ हमारा थ्री एम एम होना चाहिए टेक्सचरिंग। चलिए हम आपको दिखा गाइज इसी को हम टेक्सचरिंग बोलते हैं। ये जो ये हो रहा है इसी को हम टेक्सचरिंग बोलते हैं। टेक्सचरिंग, ये टेक्सचरिंग, ये विड्थ भी और डेप्थ भी तीन एम एम होना चाहिए, तीन एम एम होना चाहिए। अगर इससे इसकी टेस्टिंग जो करते हैं उसके लिए आप हमारे साथ बने रहिए, उसका वीडियो हम आपके लिए बनाएंगे और इसके रिलेटेड जो डॉवल्स बार, टाई बार सबके बारे में वीडियो बनाएंगे, आप हमारे साथ में बने रहिए, ठीक है। गाइज देखो वीडियो लंबा बन रहा है तो बनने तो हमें इनकम्प्लीट नॉलेज बांटना नहीं आता, हम जीरो से बताते हैं और लास्ट तक जब तक एंड नहीं हो जाए तब तक किसी को समझ में नहीं आता। गाइज हमारा next question tie bar. Tie bar हम कहाँ यूज करते हैं? टाई बार हमें लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन में यूज किया जाता है। और डॉवल्स बार, डॉवल्स बार क्या होता है? Dowels bar, dowels bar thirty two M M dia का होता है। और गाइज इसको हम माइल्ड स्टील, माइल्ड स्टील का होता है, ठीक है। और इसका centre to centre distance three hundred M M होता है, ठीक है। गाइज उसके बाद में ये वाइब्रेटिंग मेथड से इसको स्टेकिंग किया जाता है और एवरी साढ़े चार मीटर पर इसको दिया जाता है। गाइज इसमें टेम्परेचर कितना होना चाहिए PQC का? पच्चीस डिग्री से तीस डिग्री होना चाहिए, तीस डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और फाइव डिग्री से कम नहीं होना चाहिए। गाइज इसका थिकनेस कितना होना चाहिए PQC का? थ्री हंड्रेड एम एम होना चाहिए। गाइज इसका क्यूरिंग कितने दिन होना चाहिए? ट्वेंटी एट डेज होना चाहिए, ट्वेंटी एट डेज होना चाहिए गाइज, ट्वेंटी एट डेज। और विद हेसन क्लॉथ होना चाहिए, हेसन क्लॉथ हमारा मतलब क्लोजली होना चाहिए। गाइज।
अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है, अगर आप कुछ इससे सीखे हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें और हमारे साथ में आप बने रहिए। नेक्स्ट टाइम हम आपको ऐसी ही video dowels bar, curve stone, painting ये सब आपको बारीकी से समझाएंगे, तो आप हमारे साथ में बने रहिए। आपका कीमती वक्त लेने के लिए धन्यवाद। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा नहीं लगा हो तो उसको डिसलाइक कर दीजिए, कोई परेशानी नहीं है। वीडियो लंबा ज़रूर है, लेकिन जीरो से लेके हंड्रेड परसेंट हमने आपको हर चीज़ इसमें प्रोवाइड किया है। इसी के साथ हम अपना वीडियो का एंड करते हैं। जय हिंद।